नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। फाइनली छत्तीसगढ़ व्यापम द्वारा जल विभाग में 400 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है। बहुत सारे ऐसे व्यूवर थे जो पूछ रहे थे कि इसके लिए शैक्षणिक योग्यता क्या होना चाहिए, syllabus क्या होगा, कहां-कहां से प्रश्न पूछा जाएगा, कौन-कौन से कैटेगरी के लिए कितने पदों पर भर्ती किया जाएगा। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को पूरी डिटेल से इस वीडियो में इसी के बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आप लोग अभी तक चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि ऐसी काम की वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप लोग यहां पढ़ सकते हो विज्ञापन जारी किया है कार्यालय प्रमुख अभियंता jal sansadhan vibhag छत्तीसगढ़ के द्वारा, जिसके अंतर्गत 400 पदों पर भर्ती किया जाएगा। इसी के नीचे आप लोग यहाँ पद का नाम देख सकते हो, उप अभियंता सिविल बैकलॉग के टोटल 18 पद पर भर्ती किया जाएगा और उप अभियंता सिविल नियमित पदों पर तीन सौ बयासी पदों पर भर्ती किया जाएगा। टोटल 400 पद पर भर्ती किया जाएगा। आप लोग यहाँ वर्ग वार आरक्षित पदों की संख्या देख सकते हो, किस वर्ग के लिए कितने पदों पर भर्ती किया जाएगा। और इसी के नीचे आप लोग यहाँ देख सकते हो उप अभियंता को मासिक वेतन कितना दिया जाएगा, पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेके एक लाख चौबीस हज़ार रुपये प्रति माह दिया जाएगा। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता यहाँ मांगा गया है, राज्य शासन द्वारा किसी मान्यता प्राप्त संस्था से सिविल इंजीनियर में डिग्री होना चाहिए या फिर सिविल इंजीनियर में तीन वर्षीय डिप्लोमा होना चाहिए। दोस्तों, अगर आप लोगों के पास ये योग्यता है तो आप लोग इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हो। यहाँ पर भर्ती का तरीका बताया गया है, आप लोगों को पूरी डिटेल से पढ़ना है, उसके बाद ही आप लोग इन पदों के लिए आवेदन करें। और दोस्तों, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ऑनलाइन आवेदन आप लोग कब से कब तक कर सकते हैं, यहाँ पर पूरा डिटेल से बताया गया है। दोस्तों, ये आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, तो आप लोग प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखिएगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की जो प्रारंभिक तिथि है 14 मार्च 2022 सोमवार से शुरू हो चुका है। अंतिम तिथि 7 अप्रैल 2022 रात्रि ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक आप लोग इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हो। त्रुटि सुधार आप लोग 8 अप्रैल से लेकर 10 अप्रैल 2022 तक कर सकते हो। परीक्षा की जो संभावित तिथि है 8 मई 2022 रविवार को निर्धारित किया गया, जैसे मैंने आप लोगों को पहले बता दिया था। परीक्षा का समय 10 बजे से लेकर एक बज के पंद्रह मिनट तक आप लोगों से लिया जाएगा और परीक्षा का जो केंद्र होगा 5 संभागीय मुख्यालयों में आयोजित किया जाएगा। दोस्तों, इन पदों के लिए जो छत्तीसगढ़ के स्थानीय मूल निवासी हैं वो ही आवेदन कर सकते हैं। और दोस्तों, मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत सारे ऐसे व्यूअर पूछ रहे थे कि सर इसके लिए syllabus क्या होना चाहिए, तो आप लोग यहाँ पर डिटेल से देख सकते हो। दोस्तों, वीडियो को बिल्कुल ही पॉज मत कीजिएगा, ये आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। मैं आप लोगों को बार-बार इसी वजह से बता रहा हूँ।
आप लोग यहाँ syllabus देख सकते हो, number of post sub engineer civil का है और आप लोगों को तीन घंटे का समय दिया जाएगा, जिसके लिए 150 अंक का प्रश्न दिया जाएगा। जनरल नॉलेज और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर से 15-15 अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। रीजनिंग से 10 अंक के प्रश्न पूछा जाएगा। इसी प्रकार general knowledge related to work of applied post से टोटल 10 अंक के प्रश्न पूछा जाएगा। जिस विषय के लिए आप लोगों ने अप्लाई किया है, आवेदन किया है, उसमें से 10 अंक के प्रश्न पूछा जाएगा। टोटल जो 50 अंक के प्रश्न होंगे। और दोस्तों सेक्शन बी में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो syllabus for civil engineer subject से टोटल 100 अंक के प्रश्न पूछा जाएगा। जिस सब्जेक्ट से आप लोगों ने पढ़ाई किया है उसमें से 100 अंक के प्रश्न पूछा जाएगा। और यहाँ पर विस्तार से यहाँ पर देख सकते हो जनरल नॉलेज से कहाँ कहाँ से क्वेश्चन प्रश्न पूछा जाएगा, यहाँ पर डिटेल से बताया गया है। जैसे मैं आप लोगों को एक एग्जांपल बता देता हूँ, जैसे करंट इवेंट्स नेशनल और इंटरनेशनल से प्रश्न पूछा जाएगा। Knowledge of Chhattisgarh, geography, location, natural resources से प्रश्न पूछा जाएगा। इसी प्रकार दोस्तों नॉलेज ऑफ कंप्यूटर से एम एस ऑफिस, स्पेयर सीट्स, इस टाइप के प्रश्न यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा। और दोस्तों आप लोग यहाँ देख सकते हो रीजनिंग से कहाँ कहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा। Coding, decoding, number series, non verbal series, यहाँ से आप लोगों से क्वेश्चन प्रश्न पूछा जाएगा। आप लोग वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हो। और दोस्तों सेक्शन बी आप लोग यहाँ देख सकते हो, जिस सब्जेक्ट से आप लोगों ने पढ़ाई किया है सिविल इंजीनियरिंग से, वहाँ से पूरा प्रश्न यहाँ लगभग 100 अंक का प्रश्न पूछा जाएगा। यहाँ पर डिटेल से बताया गया है, आप लोग वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हो। और दोस्तों जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट था जो आप लोगों को जानना बहुत ही महत्वपूर्ण था वो मैंने बता दिया है। अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए या syllabus के बारे में आप लोगों को संपूर्ण जानकारी चाहिए तो मुझे आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। मैं आप लोगों को सभी विज्ञापन, syllabus का विज्ञापन, सभी चीज़ मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप लोग वहां पर जाकर डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। मगर आप लोग कमेंट करोगे जब भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा सकता हूँ। और दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा तो आप लोग अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि ऐसी काम की वीडियो ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। और इस विज्ञापन से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।